Hello friends, welcome to GurukulClasses. आज हम यहाँ पे अपना प्रैक्टिस सेशन का पार्ट 16 और फिल इन the blank का पार्ट 6 लेकर आए हूँ, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए टाइम वेस्ट न करते हुए सेंटेंस को डिस्कस करना शुरू करते हैं। फर्स्ट सेंटेंस देखिए, ही गोज टू कॉलेज, वह विद्यालय जाता है, डॉट डॉट डॉट, और लास्ट में है ऑप्शन आया है हमारा कार। और ऑप्शन में देखिए ए में आया है इन, बी में आया है ऑन, सी में आया है बाई और डी में आया है अपॉन। एक चीज़ जानते रहिएगा, जब भी आप कहीं जाने आने की बात करते हैं, जिस चीज़ जिस साधन से आप जाते हैं आते हैं, उस साधन के डायरेक्ट पहले अगर कोई प्रीपोजिशन आता है तो उसके पहले हमेशा बाई का यूज़ करते हैं। तो यहाँ देखते हैं कि ऑप्शन बाई कहाँ पे आया है। देखिए ऑप्शन आया है यहाँ पे सी में बाई आया है, तो हमारा सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, और ऑप्शन ए बी और डी तीनों रॉन्ग हो जाएंगे। सेकंड नंबर सेंटेंस देखिए, he goes to college dot dot dot, last में आया है आकार। ऑप्शन ए में आया है देखिए इन आया है, बी में ऑन आया है, बाई में, आ, सी में आया है बाई और डी में आया है अपॉन। एक चीज़ जानते रहिएगा, देखिए फर्स्ट सेंटेंस और सेकंड सेंटेंस दोनों को अगर आप मैच करें तो ऑलमोस्ट सेम लग रहा होगा। एक चीज़ जानते रहिएगा, जब भी किसी साधन से आने जाने की बात होती है उसके डायरेक्ट पहले अगर प्रीपोजिशन लगाते हैं आप तो आप बाई लगाते हैं, ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन अगर उसी साधन के पहले कोई आर्टिकल आ जाए, ए एन आ जाए या पॉजिटिव एडजेक्टिव आ जाए, आपका माई हो गया, आवर हो गया, योर हो गया, his her there हो गया, या फिर this that, ऐसी कोई चीज़ अगर आ जाती है तब जानते रहिएगा उस साधन के पहले आप इन का यूज़ करते हैं। तो हम यहाँ देखेंगे इन कहाँ ऑप्शन आया है, इन आया है हमारा ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा ए ऑप्शन सही हो जाएगा और ऑप्शन बी सी और डी हमारे रॉन्ग हो जाएंगे। थर्ड नंबर सेंटेंस देखिए, he goes to college dot dot dot, last में आया साइकिल। अब देखिएगा इस ऑप्शन क्या है, ए में आया है इन, बी में आया है ऑन और सी में आया है बाई और डी में आया है अपॉन। आपको बताया गया था जब भी किसी साधन से आने या जाने की बात करते हैं उस डायरेक्ट उस साधन के पहले कोई अगर प्रीपोजिशन लगाना होता है तो बाई लगाते हैं, इसलिए इस ऑप्शन में भी हमारा बाई ही रहेगा। बाई देखेंगे ऑप्शन किस में है, तो सी नंबर हमारा यहाँ पे ऑप्शन बाई है, तो सी नंबर हमारा सही हो जाएगा और ऑप्शन ए बी और डी रॉन्ग हो जाएंगे। फोर्थ नंबर से देखिए, he goes to college dot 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 his cycle. Option A में आया है इन, बी में आया है ऑन, सी में आया है बाई और डी में आया है अपॉन। एक चीज़ जानते रहिएगा, जनरली हम जानते हैं कि किसी साधन के डायरेक्ट पहले अगर कोई प्रीपोजिशन लगाना हो तो बाई लगा देते हैं, लेकिन उसी साधन के पहले अगर कोई और वर्ड आ गया, पॉजिटिव एडजेक्टिव आ गया या फिर this that आ गया, आर्टिकल आ गया, तो हम अभी तक इन लगा रहे थे, जैसे आपका सेंटेंस नंबर हमने 2 में देखा था। लेकिन इसमें जानते रहिएगा सेंटेंस नंबर 4 में यहाँ साधन के पहले अगर कोई साधन ऐसा है जिसमें दोनों तरफ पैर करके, देखिए एक कार एक पोजीशन हो गई कार में बैठने का तरीका और एक साइकिल में बैठने का तरीका, या बाइक हो गया या स्कूटर हो गया, तो बाइक स्कूटर साइकिल में आप दोनों तरफ पैर करके बैठे हैं, तो जिन चीज़ों में दोनों तरफ पैर करके बैठते हैं अगर उसके पहले कोई आर्टिकल आ जाए या फिर आपका पॉजिटिव एडजेक्टिव आ जाए या this that आ जाए, तब वहाँ पे आप ऑन यूज़ करते हैं, इन का यूज़ नहीं करते। और ऑन देखिए हमारा बी वाले ऑप्शन में है तो हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा और ऑप्शन ए सी और डी हमारे रॉन्ग हो जाएंगे।
फिफ्थ नंबर सेंटेंस देखिए, I want to meet you between four P M dot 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 five P M. और ऑप्शन में देखिए ए में आया है टू, बी में आया है फ्रॉम और सी में आया है ऑफ और डी में आया है एंड। अब जानते रहिएगा वैसे एंड हमारा यहाँ पे प्रीपोजिशन नहीं है, लेकिन यहाँ पे जानते रहिएगा। अब देखिएगा यहाँ पे जानते रहिएगा जब भी दो चीज़ें बिटवीन से जुड़ती हैं, जैसे देखिए यहाँ पे आया है between four A M dot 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 five P M, तो बिटवीन के बाद जो भी नाउन प्रोनाउन आता है उसके बाद अगर फिल इन the blank में ऑप्शन आता है तो सिर्फ और सिर्फ एंड he fill up किया जाएगा, क्योंकि बिटवीन का सेट जो होता है वो एंड होता है। वैसे देखने में आपको टू ज़्यादा सूटेबल लग रहा होगा, लेकिन जानते रहिएगा कि यहाँ टू यहाँ पे रॉन्ग है, टू भी रॉन्ग है आपका, फ्रॉम भी रॉन्ग है, ऑफ भी रॉन्ग है। बिटवीन के साथ हमेशा एंड यूज होता है और एंड हमारा है ऑप्शन नंबर डी में, तो डी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा और ऑप्शन ए बी सी तीनों रॉन्ग हो जाएंगे। सिक्स नंबर सेंटेंस देखिए, father goes to market dot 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 his child. Option A में आया है विद, बी में आया है ऑफ, सी में आया है बिटवीन, डी में आया है अलॉन्ग विद। एक चीज़ जानते रहिएगा जब भी एक तरफ सीनियर पर्सन हो और एक तरफ जूनियर हो, तो सीनियर कहीं भी अगर जाएगा जूनियर के साथ तो जूनियर को लेकर जाएगा, वो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। लेकिन जब जूनियर कहीं जाएगा सीनियर भी वहीं जा रहा है, तो जूनियर हमेशा सीनियर के साथ जाता है। तो को लेकर जाना और साथ जाना, तो जो बड़ा होता है वो छोटों को लेकर जाता है और लेकर जाने की मीनिंग जो होती है अलॉन्ग विद होती है। क्योंकि फादर है बच्चे को लेकर जाएंगे, तो लेकर जाएंगे तो यहाँ पे अलॉन्ग विद हमारा हो जाएगा, ऑप्शन डी सही हो जाएगा और ऑप्शन ए बी सी तीनों रॉन्ग हो जाएगा। हाँ, अगर इसी सेंटेंस में बच्चा जो होता है सब्जेक्ट बन जाता, अगर आप ये लिखते कि the child goes to market, कि बच्चा बाजार जाता है, तब हम ये ना कहते कि पिता को लेकर जाता, तब हम लिखते कि पिता के साथ जाता है, तब फादर के पहले हम विद लगाते। लेकिन यहाँ पे कौन है, यहाँ पे फादर जो है वो बच्चे को लेकर जाएंगे, इसलिए अलॉन्ग विद लगेगा, तो हमारा डी ऑप्शन सही है।
सेवन नंबर सेंटेंस देखिए,
देखिए, Ramesh is walking dot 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 the road, और ऑप्शन ए में आया है इन, बी में आया है ऑन, सी में आया है अलॉन्ग और डी में आया है इनटू। एक चीज़ जानते रहिएगा जब भी वॉकिंग के सेंस में आता है और वॉक जानते रहिएगा बीचों बीच सड़क पे नहीं किया जाता, बल्कि सड़क के किनारे किनारे वॉकिंग किया जाता है। तो अब सड़क के किनारे का जो सेंस देता है वो अलोंग देता है और एकदम बीचों बीच सड़क की जो मीनिंग देता है वो ऑन देता है। तो यहाँ पे चूंकि वॉकिंग हमेशा सड़क के किनारे की जाती है तो हम किनारे के सेंस में यूज़ करेंगे, इसलिए यहाँ अलोंग का यूज़ होगा और अलोंग जो हमारा है ऑप्शन नंबर सी, तो सी सही हो जाएगा, ऑप्शन ए बी और डी यहाँ पे गलत हो जाएंगे। हाँ, अगर यही रमेश के बजाय यहाँ होता कि the car is running, तब जब कार के रनिंग, कार के चलने की बात आती तब जो कार होती है वो सड़क के किनारे किनारे नहीं बल्कि सड़क के जस्ट ऊपर ही चलती है, तब यहाँ पे हम ऑन ही लगाते। लेकिन चूंकि यहाँ वॉकिंग की बात की गई, वॉकिंग का मतलब होता है सड़क के बगल बगल चलना, और बगल बगल चलने की जो सेंस होता है वो अलोंग देता है, ऑन या इन या इनटू नहीं देता।
सेंटेंस नंबर एट देखिए,
देखिए, Ramesh is walking dot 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 the footpath. Option A में आया है ऑन, बी में आया है इन, सी में है अलोंग और डी में आया है अपॉन। एक चीज़ जानते रहिए, चूंकि हमें पता है कि वॉकिंग हमेशा जो होता है फुटपाथ पे ही किया जाता है, सड़क पे नहीं किया जाता, तो एग्जैक्टली फुटपाथ के ऊपर ही होता है, तो इसलिए हम ऑन का यूज़ करेंगे। और ऑन कहाँ पे है ऑप्शन हमारा, यहाँ पे है ए में, तो हमारा ए ऑप्शन सही हो जाएगा और ऑप्शन बी सी और डी रॉन्ग हो जाएंगे।
नाइन्थ नंबर सेंटेंस देखिए, divide these mangoes dot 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 students, और ऑप्शन ए में आया है बिटवीन, बी में आया है एमंग, सी में आया है एमंगस्ट और डी में आया है एमिड्स। एक चीज़ जानते रहिएगा डिवाइड, जैसे देखिए डिवाइड का मतलब है बांटना है, दीज मैंगोज इन आमों को किसके बीच में बांटना है, स्टूडेंट। और स्टूडेंट यहाँ देखिए कितने हैं, स्टूडेंट्स का मतलब ढेर सारे स्टूडेंट। और याद रखिएगा बिटवीन तो लग नहीं सकता कि बिटवीन का यूज़ हमेशा दो के लिए होता है, जहाँ दो से ज़्यादा की बात आती है वहाँ हमेशा एमंग का यूज़ होता है। और एमंग देख रहे हैं कि ऑप्शन कहाँ पे है, बी में, तो हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन ए, सी और डी रॉन्ग हो जाएंगे। टेंथ नंबर सेंटेंस देखिए, divide these mangoes dot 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 our students. Option A में आया है बिटवीन, बी में आया है एमंग, सी में आया है एमंगस्ट और डी में आया है एमिड्स। अब चूंकि यहाँ देखिए डिवाइड these mangoes, इन आमों को बंटवारा करो, किसके बीच में करो, our students, हमारे विद्यार्थियों के बीच में, तो हमेशा दो से ज़्यादा है और दो से ज़्यादा के लिए हमें पता है एमंग का यूज़ किया जाता है। लेकिन इतना चीज़ जानते रहिएगा कि अगर जो दो से ज़्यादा हैं, अगर उनकी स्टार्टिंग वॉवेल से हो रही है, वॉवेल मतलब ए ई आई ओ यू, तब जानते रहिएगा उनके पहले एमंग न लगाकर एमंगस्ट लगाते हैं। और एमंगस्ट कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी में, और सी हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन ए बी डी हमारे रॉन्ग हो जाएंगे। और एक चीज़ जानते रहिएगा, जब भी दो से ज़्यादा के सेंस में आप यूज़ कर रहे हैं और प्रीपोजिशन आपको लगाना हो तो आप एमंग और एमंगस्ट लगाते हैं, लेकिन जो कॉन्सोनेंट से स्टार्टिंग होते हैं उसके पहले एमंग लगाते हैं। जैसे ऑप्शन नंबर देखिए नाइन में हमारा सेंटेंस नंबर स्टूडेंट्स आया था एस, तो ए ई आई ओ यू देखिए इसमें से एस नहीं आता है, इसलिए वहाँ हमने एमंग लगाया था। लेकिन यहाँ आवर ओ ओ जो आ गया ए ई आई ओ यू में से आ गया, इसलिए यहाँ अब एमंग नहीं, यहाँ एमंगस्ट का यूज होगा। और एमंगस्ट कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी में। इलेवन नंबर सेंटेंस देखिए, द चाइल्ड इज सिटिंग, बच्चा बैठा हुआ है, dot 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 the weed, weed का मतलब खरपतवार या घास फूस। अब यहाँ देखिएगा ए आया है, ए में देखिए बिटवीन आया है, बी में भी एमंग आया है, सी में आया है एमंगस्ट और डी में आया है एमिड। अब देखिए बिटवीन हो गया, एमंग हो गया, एमंगस्ट हो गया और एमिड, इन सभी का मतलब होता है के बीच में, तो के बीच खरपतवार के बीच में। अब जानते हैं खरपतवार क्या काउंटेबल है या अनकाउंटेबल है, तो जानते रहिए खरपतवार अनकाउंटेबल है और अनकाउंटेबल के बीच की जहाँ बात आती है वहाँ ना तो बिटवीन लगता है, ना एमंग लगता है, ना एमंगस्ट लगता है, बल्कि एमिड यूज होता है। और एमिड कहाँ है, ऑप्शन नंबर डी में, तो डी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा और option A B C wrong हो जाएगा। ट्वेल्थ नंबर सेंटेंस देखिए, I live in India dot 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 Prayagraj, और ऑप्शन ए में आया है इन, बी में आया है एट, सी में आया है टू और डी में आया है इन टू। एक चीज़ जानते रहिएगा, हमेशा ही जहाँ दो प्लेसेस की बात की जाती है, एक प्लेस बड़ा है और दूसरा प्लेस छोटा, तो बड़े प्लेस के पहले इन और छोटे प्लेस के पहले हम एट का यूज़ करते हैं। जैसे यहाँ देखिए I live, मैं रहता हूँ, इन इंडिया, भारत क्या है, बड़ा है तो हमने इन का यूज़ किया, और भारत के अंदर चूंकि प्रयागराज है तो प्रयागराज छोटा है, इसलिए उसके पहले हम एट का यूज़ करेंगे। और एट हमारा कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी में, तो बी हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा और option A C D wrong हो जाएंगे। तो मैं भी आपको सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी कि कैसे आपको फिल इन द ब्लैंक करना है एग्जाम में अगर ऐसे क्वेश्चन आ जाएंगे तो। तो मैं भी आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर सारी चीज़ें क्लियर हो रही हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। And thank you very much for watching this video. Thank you.